नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
cm Hemant ने तपोवन मंदिर में की पूजा। तपोवन मंदिर में भगवान श्री राम जानकी का दर्शन कर गुरुवार को मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कहा है कि हम अपने जीवन में भगवान श्री राम के आदर्शों को आत्मसात करें, क्योंकि इसमें सबका कल्याण निहित है। उन्होंने प्रभु श्री राम जी के चरण में शीश नवाकर राज्यवासियों की उन्नति, सुख समृद्धि, शांति और स्वस्थ जीवन के लिए आशीर्वाद लिया। मुख्यमंत्री ने हजारों की संख्या में उपस्थित श्रद्धालुओं को संबोधित करते हुए कहा है कि पिछले वर्ष रामनवमी महापर्व के अवसर पर तपोवन की पवित्र भूमि को विकसित करने की घोषणा की थी। इस वर्ष रामनवमी पर मंदिर और आसपास के क्षेत्र का जीर्णोद्धार और सौंदर्यीकरण कार्य शुरू हो चुका है और अगले वर्ष रामनवमी के अवसर पर यहाँ भगवान श्री राम जानकी के भव्य मंदिर का आप दर्शन करेंगे। तपोवन मंदिर परिसर के विकास पर चौदह करोड़ रुपए से ज़्यादा खर्च किए जा रहे हैं। जरूरत पड़ने पर और भी राशि उपलब्ध कराई जाएगी। Jharkhand में तेज आंधी और बारिश से तपोवन मंदिर के पास हादसा। Jharkhand के कई जिलों में मौसम में बदलाव हुआ है। दोपहर बाद Ranchi में तेज आंधी के साथ बारिश भी शुरू हो गई। आंधी में तपोवन मंदिर के पास हुए हादसे में चार लोग घायल हो गए। Ranchi मौसम केंद्र ने Ranchi, लोहरदगा, बोकारो, गुमला, खूंटी, सिमडेगा, पश्चिमी और पूर्वी सिंहभूम जिले के किसानों से खराब मौसम में खेत में नहीं जाने की अपील की है। बता दें, बंगाल की खाड़ी में बने निम्न दबाव के चलते गुरुवार को दोपहर तीन बजे के बाद से Ranchi सहित Jharkhand के खूंटी, गुमला, लातेहार, लोहरदगा, सिमडेगा जिलों में मेघ गर्जन के साथ बारिश शुरू हो गई। Ranchi के तपोवन मंदिर के पास आंधी की वजह से रामनवमी जुलूस के लिए स्वागत में लगे मंच से साउंड सिस्टम गिर गया, जिसमें चार लोग घायल हो गए। मौसम वैज्ञानिक ने वज्रपात के साथ वर्षा होने की संभावना जताई है। ड्रोन और 900 सीसीटीवी से रामनवमी शोभा यात्रा की मॉनिटरिंग। राजधानी Ranchi में रामनवमी को लेकर लोगों का उत्साह चरम पर है। अलग अलग अखाड़ों की शोभा यात्रा अपने अपने गंतव्य के लिए कूच कर चुके हैं। सुरक्षा व्यवस्था को लेकर सीसीटीवी के माध्यम से पूरे जुलूस की निगरानी की जा रही है। बता दें, राजधानी Ranchi में सिर्फ रामनवमी की शोभा यात्रा पर नजर रखने के लिए 900 से अधिक सीसीटीवी कैमरे लगाए गए हैं। इसके अलावा ड्रोन कैमरे की भी मदद ली जा रही है। Ranchi के कचहरी स्थित कंट्रोल रूम में 25 से अधिक पुलिसकर्मियों को सिर्फ सीसीटीवी कैमरे के लिए लगाया गया है। सभी अलग अलग क्षेत्रों में लगे सीसीटीवी कैमरे के माध्यम से शहर में निकल रहे हैं। इस जुलूस पर प्रशासन नजर रखते हुए है। Ranchi एसएसपी के द्वारा सभी पुलिसकर्मियों को निर्देश दिया गया है कि वो किसी भी तरह की गड़बड़ी को देखते ही तुरंत अपने सीनियर अधिकारी को सूचना देंगे। सीसीटीवी के जरिए मॉनिटरिंग का काम 24 घंटे तक चलेगा, जब तक सभी अखाड़े के शोभा जुलूस वापस अपने अपने गंतव्य तक नहीं लौट जाते।
योजना व स्थापना मद के पैसे खर्च नहीं हुए तो करे सरेंडर, वित्त विभाग। राज्य सरकार का वित्त विभाग ने वर्तमान वित्तीय वर्ष के आखिरी दिनों वित्तीय प्रबंधन को लेकर सख्त कदम उठाया है। वित्तीय वर्ष के आखिरी दिन मार्च लूट या अफरा तफरी का माहौल न बने, इसकी कवायद जारी है। सरकारी विभाग बजट की राशि खर्च नहीं करेगी या निर्धारित तारीख तक सरेंडर नहीं करेगी तो राशि लैप्स हो जाएगी। वित्त विभाग ने सरकार के सभी विभागों के प्रमुखों को पत्र जारी कर कहा है कि वित्तीय वर्ष 2022-23 के बजट में औबंधिक वैसी राशि जिसका खर्च वर्तमान वित्तीय वर्ष में संभव नहीं है, उन्हें 31 मार्च 2023 तक ऑनलाइन सरेंडर करें। यदि 31 मार्च तक राशि खर्च या सरेंडर नहीं की गई तो उसे लैप्स माना जाएगा। वित्त विभाग के प्रधान सचिव अजय कुमार सिंह ने यह भी कहा है कि जो सरेंडर राशि की जा रही है उसके कारणों का स्पष्ट उल्लेख करें। Jharkhand को एनीमिया मुक्त बनाने के लिए तैयार हो रहा ट्रिपल टी ऐप। अब आपका मोबाइल भी आपको एनीमिया से मुक्ति पाने में मदद करेगा। राज्य के लोगों में खून की कमी का पता लगाने व उपचार के लिए स्वास्थ्य विभाग इस पर काम कर रहा है। राज्य में शिशु स्वास्थ्य कोषांग ने नोडल अफसर डॉक्टर आर एन शर्मा ने बताया है कि इसके लिए एक मोबाइल बेस्ड एप्लीकेशन विकसित किया गया है, जिसका नाम A M B T three है। ए एम बी का मतलब एनीमिया मुक्त भारत, जबकि टी थ्री में टेस्ट, ट्रैक व टॉक है। राज्यों को एनीमिया मुक्त करने के लिए इसी ऐप का उपयोग होगा। उन्होंने बताया है कि ऐप को डाउनलोड करने के बाद उनके ओपन होते ही यह आपको खुद निर्देश करने लगेगा, उसी अनुसार आगे बढ़ सकेंगे। Jharkhand में मिशन मोड में जाति आवासीय व आय प्रमाण पत्र बनेंगे। राज्य सरकार ने प्रदेश में मिशन मोड में जाति प्रमाण पत्र, आवासीय प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र का काम करने का निर्देश दिया है। बता दें कि राज्य में दाखिल खारिज के लिए करीब चौदह लाख पचास हजार आवेदन प्राप्त हुए हैं। प्राप्त आवेदनों में छः लाख अंठावन हजार वादों का निष्पादन कर दिया गया है, जबकि सात लाख अट्ठाईस हजार वाद अस्वीकृत किए गए हैं। लगभग बयासी हजार वाद लंबित हैं। इनमें तीस दिनों से अधिक लंबित वादों को संख्या लगभग आठ हजार है। नब्बे से अधिक दिनों से लंबित वाद की संख्या आठ सौ आठ है। बता दें, राजस्व निबंधन एवं भूमि सुधार विभाग के ये आंकड़े अट्ठाईस फरवरी तक के हैं। विभाग की ओर से एक सुनियोजित कार्य योजना बनाकर लंबित दाखिल खारिज वादों का गति से निष्पादन करने का निर्देश दिया गया है। वहीं पिछले दिनों भू अर्जन, भू अभिलेख एवं परिमाप निदेशालय के निर्देश की अध्यक्षता में लंबित दाखिल खारिज वादों एवं झार सेवा के माध्यम से निर्गत किए जा रहे सर्टिफिकेट के लंबित मामलों की समीक्षा की गई। पुलिस अफसरों को दो अप्रैल से ट्रेनिंग। Jharkhand पुलिस में एक साथ 200 इंस्पेक्टर स्तर के अधिकारी जो डीएसपी में प्रमोशन के योग्य हैं, उनकी ट्रेनिंग होगी। हजारीबाग के Jharkhand पुलिस अकादमी में दो अप्रैल से यह ट्रेनिंग में चौदह दिनों तक चलेगी। इसके बाद चार सप्ताह की फील्ड ट्रेनिंग संबंधित जिलों में होगी।
इसके अलावा टीटीएस जमशेदपुर में दरोगा से इंस्पेक्टर रैंक में प्रमोशन पाने वाले दो सौ योग्य अफसरों की ट्रेनिंग होगी। इंस्पेक्टर रैंक में प्रमोशन पा चुके वैसे अफसर भी ट्रेनिंग में शामिल किए जाएंगे जिन्होंने पूर्व में इंडक्शन ट्रेनिंग नहीं ली थी। हजारीबाग में ट्रेनिंग के लिए जाने वाले अफसरों को एक अप्रैल जबकि जमशेदपुर में ट्रेनिंग के लिए जाने वाले अफसरों को दो अप्रैल को संबंधित ट्रेनिंग सेंटर में योगदान देने का निर्देश दिया गया है। शिक्षकों को ऑनलाइन आवेदन करने के लिए दी जाएगी ट्रेनिंग। Jharkhand में सरकारी शिक्षकों के तबादले के लिए शिक्षकों से लेकर अधिकारियों को प्रशिक्षित किया जाएगा। शिक्षकों का टीचर ट्रांसफर पोर्टल के माध्यम से स्थानांतरण किया जाना है। इसके लिए शिक्षकों के ऑनलाइन आवेदन लिए जाने हैं। स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग अधिकारियों से लेकर शिक्षकों को प्रशिक्षित करेगा। ट्रेनिंग एक अप्रैल को ऑनलाइन होगी। इसमें राज्य के सभी डीईओ, डीएससी, क्षेत्रीय शिक्षा पदाधिकारी, प्रखंड शिक्षा प्रसार पदाधिकारी, प्रधानाध्यापक और शिक्षकों को शामिल होना होगा। Jharkhand शैक्षणिक अनुसंधान व प्रशिक्षण परिषद के यूट्यूब चैनल के माध्यम से यह प्रशिक्षण दिया जाएगा। Jharkhand के प्राइमरी स्कूलों के बच्चे खाली पेट करेंगे पढ़ाई। Jharkhand के सरकारी स्कूल में एक अप्रैल से स्कूलों का संचालन मॉर्निंग होगा। इसमें स्कूल सुबह सात बजे से दोपहर के एक बजे तक चलेंगे। बता दें, मध्याह्न भोजन का समय ग्यारह बजे से साढ़े ग्यारह बजे तक तय किया गया है। प्रारंभिक स्कूल में पढ़ने वाले छात्र छात्राओं को मिड डे मील दिया जाता है। ऐसे में अधिकांश बच्चे मिड डे मील नहीं मिलने तक भूखे पेट पढ़ाई करनी होगी। पिछले साल स्कूलों में टिफिन का टाइम दस बजे था। राज्य के प्रारंभिक सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले अधिकांश बच्चे गरीब तबके के होते हैं। कई जगहों पर स्थिति यह है कि मिड डे मील से ही उनका दिन का भोजन होता है। मॉर्निंग स्कूल में सुबह सात बजे चलेंगे तो बच्चों को साढ़े छः बजे तक अपने घरों से चलना होगा। Ranchi का बिरसा मुंडा एयरपोर्ट ग्राहक संतुष्टि में दूसरे नंबर पर। बिरसा मुंडा एयरपोर्ट ग्राहक संतुष्टि मामले में देश भर में दूसरे नंबर पर रहा है। पहले स्थान पर उदयपुर एयरपोर्ट रहा। अप्रैल 2022 से मार्च 2023 के बीच घरेलू उड़ान वाले एयरपोर्ट पर हुए ग्राहक संतुष्टि सर्वे में बिरसा मुंडा एयरपोर्ट को यह रैंक मिली है। इस संबंध में एयरपोर्ट निदेशक के एल अग्रवाल ने बताया है कि देश भर के बावन एयरपोर्ट में ग्राहक संतुष्टि सर्वे किया गया था। एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने एक निजी एजेंसी के माध्यम से सर्वे कराया था। जमशेदपुर में टिन प्लेट कंपनी में होगा 1500 करोड़ का निवेश, मुख्यमंत्री Hemant सोरेन करेंगे उद्घाटन। Jharkhand के जमशेदपुर जिले में tin plate India company limited में कोल्ड रोलिंग मिल के तीसरे चरण का प्लांट लगेगा। इसमें कंपनी प्रबंधन लगभग 1500 करोड़ रुपए का निवेश करेगा। बता दें, तीन अप्रैल के दोपहर एक बजे नए प्लांट का शिलान्यास करने Jharkhand सरकार के मुख्यमंत्री Hemant सोरेन जमशेदपुर आ रहे हैं। टाटा स्टील की आनुषंगिकी इकाई टिन प्लेट कंपनी जमशेदपुर में वर्ष 1920 से संचालित है, जो फूड प्रोसेसिंग कंपनियों के लिए पैकेजिंग टिन कैन का निर्माण करती है। वर्तमान में कंपनी में संचालित सीआरएस एक से प्रति वर्ष एक पॉइंट आठ जीरो लाख टन व सीआरएस दो से दो लाख टन का उत्पादन करती है।
उत्पाद विभाग ने राजस्व के सभी आंकड़ों को छोड़ा। उत्पाद एवं मद्य निषेध विभाग ने अलग राज्य बनने के बाद राजस्व प्राप्ति में अब तक के राजस्व के सभी आंकड़ों को पीछे छोड़ दिया है। विभाग ने वित्तीय वर्ष 2022-23 में 30 मार्च तक दो हज़ार चौवन करोड़ का राजस्व हासिल कर लिया है। अब तक का सर्वाधिक राजस्व वित्तीय वर्ष 2019-20 में था, तब विभाग को 2009.19 करोड़ रुपए का राजस्व मिला था। उत्पाद विभाग ने आगामी वित्तीय वर्ष 2023-24 के लिए तेईस सौ साठ करोड़ रुपए का राजस्व लक्ष्य रखा है और इसके लिए सब कुछ पूरी तरह व्यवस्थित करने की तैयारी चल रही है। विभाग के आधिकारिक सूत्रों के अनुसार राज्य में शराब की बिक्री के लिए मैन पावर उपलब्ध कराने वाली पूर्व की चारों प्लेसमेंट एजेंसियों की बैंक गारंटी जब्त करने के बाद उन्हें निविदा से बाहर कर दिया गया है। धनबाद के निरसा में प्रतिबंधित मांस से हंगामा, लाठीचार्ज। धनबाद के निरसा थाना क्षेत्र स्थित भुरकुंडा बाड़ी आदिवासी टोला में प्रतिबंधित मांस मिलने से हंगामा हो गया। जानकारी मिलते ही मौके पर पहुँची पुलिस से लोग एक समुदाय विशेष के लोग उलझ गए। आक्रोशित भीड़ पुलिस के करीब आधा दर्जन गाड़ियों को घेर लिया। पुलिस के वाहनों को तोड़फोड़ करना शुरू कर दिया। आखिरकार पुलिस को लाठीचार्ज करना पड़ा। वहीं लोगों ने पत्थरबाजी भी किया है। पुलिस की लाठीचार्ज से करीब आधा दर्जन ग्रामीण घायल हो गए। घायलों का स्थानीय अस्पताल में इलाज चल रहा है। मामले की जानकारी मिलते ही ग्रामीण एसपी मौके पर पहुँचे। वहीं विधायक अर्पणा सेनगुप्त समेत अन्य पहुंचकर लोगों से शांति बनाए रखने की अपील की। इधर पुलिस प्रशासन की टीम मौके पर डटी है। स्वास्थ्य संस्थाओं के अनुदान के लिए तैयार हो रही मॉडल गाइडलाइन। राज्य सरकार अपने स्वास्थ्य संस्थाओं के अनुदान को लेकर मॉडल गाइडलाइन तैयार कर रही है। इसके तहत अब उन संस्थानों तथा सोसाइटी को भी आर्थिक सहायता के रूप में अनुदान दिया जाएगा, जिसे अभी तक विभाग से कोई अनुदान नहीं मिलता था। वर्तमान में ये संस्थान और सोसाइटी सीधे स्वास्थ्य विभाग के अधीन संचालित हो रहे हैं। मॉडल गाइडलाइन में इनके अनुदान को लेकर शर्तें एवं अन्य प्राविधान तय किए जा रहे हैं। दरअसल राज्य सरकार ने स्वास्थ्य विभाग के विभिन्न छोटे बड़े संस्थानों तथा सोसाइटी को अनुदान देने का निर्णय लिया है। यह अनुदान संबंधित संस्थानों के भवन निर्माण, विस्तारीकरण, मरम्मती से लेकर अन्य कार्यों के लिए दिया जाएगा। इनमें मशीन उपकरण, फर्नीचर की खरीद तथा मानव बल के लिए भी सहायता राशि शामिल है। खाद्य आपूर्ति विभाग में पदाधिकारियों व कर्मचारियों की कमी। खाद्य आपूर्ति विभाग में सचिवालय से लेकर प्रखंड स्तर तक पदाधिकारियों व कर्मचारियों की कमी है। राज्य में प्रखंड आपूर्ति पदाधिकारी के 260 पद सृजित हैं। इनमें से दो सौ बावन खाली पड़े हुए हैं। सिर्फ आठ प्रखंड आपूर्ति पदाधिकारी ही प्रखंडों में कार्यरत हैं। इसकी वजह से प्रखंड में पीडीएस के माध्यम से गरीबों को प्रतिमाह मिलने वाले राशन की मॉनिटरिंग का काम प्रभावित हो रहा है। बता दें, जिला स्तर जिला आपूर्ति पदाधिकारी व प्रखंड स्तर पर प्रखंड आपूर्ति पदाधिकारी के माध्यम से केंद्र व राज्य सरकार की ओर से संचालित योजनाओं की मॉनिटरिंग होती है।
सरायकेला खरसावां में 31 मार्च को रामनवमी जुलूस। सरायकेला खरसावां जिले में शुक्रवार 31 मार्च 2023 को विभिन्न अखाड़ा समितियों की ओर से रामनवमी शोभा यात्रा निकाली जाएगी। इसको देखते हुए जिला परिवहन पदाधिकारी दिनेश रंजन ने शुक्रवार दोपहर दो बजे से रात ग्यारह बजे तक भारी वाहनों के परिचालन पर रोक लगाने का निर्देश जारी किया है। वहीं महानवमी के दिन गुरुवार को खरसावां के विभिन्न हनुमान मंदिर में विशेष पूजा अर्चना की गई। जिला परिवहन पदाधिकारी दिनेश रंजन के मुताबिक रामनवमी की शोभा यात्रा को देखते हुए शुक्रवार को शहर में भारी वाहनों की नो एंट्री रहेगी। भारी वाहनों का परिचालन आदित्यपुर खरकई ब्रिज से कांड्रा टोल प्लाजा तक पूरी तरह से वर्जित रहेगा। पूर्वी सिंहभूम के 10 प्रखंडों में मोबाइल एंबुलेंस सेवा शुरू। हंस फाउंडेशन के द्वारा मोबाइल एंबुलेंस सेवा शुरू की गई है। उपायुक्त ने पिछले दिनों हरी झंडी दिखाकर मोबाइल एंबुलेंस को रवाना किया था। जिला प्रशासन ने प्रखंडवार एंबुलेंस का नंबर, चालक का नंबर और नाम जारी कर दिया है। उपायुक्त ने सिविल सर्जन डॉक्टर जुझार मांझी एवं संबंधित प्रखंडों के स्वास्थ्य केंद्र प्रभारी को आपसी समन्वय के साथ लोगों को स्वास्थ्य सेवा उपलब्ध कराने का निर्देश दिया है। वर्तमान में जिले के 10 प्रखंड में मोबाइल एंबुलेंस सेवा उपलब्ध कराई जाएगी। बीएड का फॉर्म भरने की अंतिम तिथि आज। बीएड के आवेदन की अंतिम तिथि 31 मार्च है। बता दें जे सी ई सी ई बी परीक्षा आयोजित कर रही है। BEd entrance competitive exam result आने के बाद इसके लिए काउंसलिंग किया जाएगा। काउंसलिंग के दौरान ही विद्यार्थियों को कॉलेज का आवंटन किया जाएगा। इसकी काउंसलिंग एक, दो या उससे अधिक राउंड में हो सकता है। आवेदन के लिए आधिकारिक website J C E C E B dot Jharkhand dot G O V dot in पर जाकर आवेदन किया जा सकता है। बता दें सामान्य और ई डब्ल्यू एस के लिए आवेदन शुल्क एक हज़ार, जो कि Jharkhand के ओ बी सी के लिए आवेदन शुल्क सात सौ पचास, वहीं एस सी एस टी के लिए आवेदन शुल्क पाँच सौ रुपये निर्धारित किया गया है। बीएड काउंसलिंग Ranchi विश्वविद्यालय ने किया था। बता दें Jharkhand के एक सौ छत्तीस बीएड कॉलेजों में कुल तेरह हज़ार पाँच सौ सीट हैं। धन्यवाद।